नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूं आपके साथ आशुतोष सिंह। प्याज की बढ़ती कीमतों पर रोक लगाने के लिए केंद्र सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने प्याज की निर्यात नीति में अगले आदेश तक संशोधन किया है। सरकार ने प्याज की सभी किस्तों पर निर्यात पर तत्काल प्रभाव से रोक लगा दिया है। वहीं उत्तर प्रदेश के मुख्य सचिव राजेंद्र कुमार तिवारी ने शनिवार को प्रदेश में प्याज के दामों पर हो रही बढ़ोतरी रोकने के लिए विशेष प्रयास करने को कहा है। उन्होंने कहा कि बिचौलिए किसी भी तरह से प्याज को अनाधिकृत रूप से स्टोर नहीं कर पाएंगे। आपको बता दें कि शनिवार को दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने सत्तर गाड़ियों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया, जिसके जरिए दिल्ली के सभी विधानसभा क्षेत्रों में तेईस दशमलव नौ शून्य रुपए प्रति किलोग्राम के भाव से प्याज बेचा जाएगा। इस कार्यक्रम का आयोजन दिल्ली सचिवालय के बाहर हुआ, जहां खाद्य तथा नागरिक आपूर्ति मंत्री इमरान हुसैन और aam aadmi party के कई कार्यकर्ता भी मौजूद थे। सरकार राष्ट्रीय राजधानी में चार सौ राशन दुकानों पर भी प्याज बेचेगी। केजरीवाल ने इस योजना की घोषणा करते हुए कहा कि एक व्यक्ति एक बार में अधिकतम पांच किलो तक प्याज खरीद सकता है। उन्होंने यह भी कहा कि खुदरा बाजार में प्याज साठ रुपए से अस्सी रुपए प्रति किलो की दर से अभी मिल रहा है। साथ ही उन्होंने कहा कि नए कदम से शहर में लोगों को राहत मिलेगी। delhi sarkaar अगले पांच दिनों में केंद्र सरकार से एक लाख किलोग्राम प्याज खरीदेगी। देश और दुनिया की ऐसी ही तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए city post. Like, share, subscribe जरूर करें। नमस्कार।
क्या आप जानते हैं कि घर बैठे आप अपनी स्वास्थ्य समस्याओं का सॉल्यूशन पा सकते हैं साउथ केयर मोबाइल ऐप के द्वारा? अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। हमारे फोन नंबर्स हैं nine four seven two nine eight double one double one, nine four seven two nine eight double two double two. South Care app, solution at your finger tips.